ब्लड यानी खून हमेशा लाल होता है है ना गलत ब्लड अलग अलग रंगों का हो सकता है मनुश्य और दूसरे मैमल्ज में ब्लड लाल रंग का होता है जबकि आउक्टोपस में ये नीले रंग का होता है Oscillated ice fish में blood बिलकुल clear होता है Papua New Guinea में हरे blood वाले shank पाई जाते हैं इसलिए ये मत सोचिए कि blood हमेशा लाल रंग का ही होता है इस वीडियो में हम जानेंगे कि blood किस चीज से बना है और blood के अलग-अलग components के क्या-क्या roles है Blood के components है red blood cells, white blood cells, platelets और plasma Blood का 55% भाग हलका, पीला, चिप-चिपा liquid होता है जिसे plasma कहते है Plasma मुख्यता पानी और protein से बना होता है ये शरीर में nutrients, hormones और proteins एक जगा से दूसरी जगा पहुँचाता है Plasma शरीर में heat भी distribute करता है लेकिन plasma blood का वो component नहीं है जो blood को लाल, हरा, नीला या clear बनाता है Plasma में 92% पानी और पस 8% Plasma होता है अमारा लगभग 45% blood, red blood cell से बना होता है Red blood cells बहुत ही छोटी, biconcave, disc के आकार की cells होती है जिने erythrocytes भी कहते है ये bone marrow में बनती है और इनमें एक special type का protein होता है जिसमें iron होता है इस protein को hemoglobin कहते है Hemoglobin की मदद से blood हमारे शरीर में oxygen ट्रांसपोर्ट करता है और Hemoglobin की वज़े से ही blood का रंग लाल होता है Octopus में एक अलग प्रकार का special protein होता है जिसे Hemosinin कहते हैं और ये Octopus के blood को नीला बनाता है Ice Fish के blood में Hemoglobin या Hemosinin नहीं होता जिसकी वज़े से इनका blood clear होता है White blood cells और platelets blood का बस एक प्रतिशत हिस्सा होते है White blood cells हमारे शरीर की योद्धा है ये हमारे शरीर को बाहर से हमला करने वाले विमारी पैदा करने वाले pathogen से बचाती है White blood cells pathogen को दो प्रकार से नश्ट करती है 70% white blood cells phagocytes होती है ये pathogen को phagocytosis की प्रक्रिया से निगल जाती है दूसरी प्रकार की white blood cells lymphocytes होती है जो antibodies बनाती है antibodies foreign pathogens के साथ जुड़ जाते हैं और उन्हें जादा फैलने से रोकते हैं आखिर में platelets के बारे में जानते हैं ये blood का एक बहुत छोटा सा हिस्सा होते हैं platelets blood को clot करने में मदद करते हैं जिससे bleeding रुख जाती है और घाव में infection नहीं हो पाता इस वीडियो में हमने जाना कि blood का color लाल ही होना जरूरी नहीं है blood का color इस बात पर depend करता है कि red blood cells किस चीज से बनी है blood में nutrients और heat transporting plasma होता है oxygen transport करने वाले red blood cells होते हैं और blood का एक प्रतिशत से भी कम हिस्सा होती है white blood cells जो pathogens को नश्ट कर देती हैं आखिर में होते हैं blood को clot करने वाले platelets प्रत चीज सकति से लाप्यास लाप्यास